चलिए सो बात करने वाले हैं बाजार के अंदर बड़ी हलचल आपको देखने को मिल रही है। देखिए काफ़ी सारे स्टॉक्स के अंदर हम लोग को अप एंड डाउन का मूवमेंट देखने को मिला, काफ़ी सारी खबरें हम लोग को आज के दिन प्राप्त हुई हैं। तो एक एक करके सारी खबरों को सही तरीके से एनालिसिस कर लेते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कहना चाहूँगा कि अगर आप फर्स्ट टाइम इस चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, साथ ही बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे मैं बात करने वाला हूँ पहली कंपनी के बारे में, तो टाइटन इंडस्ट्री। लॉन्ग टर्म के हिसाब से कंपनी का बिजनेस अगर देखा जाए तो अच्छा खासा रन करता हुआ नजर आ रहा है और उम्मीद भी यही कर सकते हैं कि अब से ठीक चार से पाँच सालों के बाद में हमें और कुछ लेवल इसके अंदर देखने को मिले। जिस तरीके से अब से कुछ दिन पहले देखते थे कि लगभग ग्यारह सौ बारह सौ रुपये के आसपास ये स्टॉक्स हम लोग को दिखाई देता था, तब उम्मीद नहीं कर सकते थे कि सत्रह सौ अठारह सौ रुपये तक के लेवल हमें इसके अंदर देखने को मिलेंगे। तो अब लेवल देखने को मिल रहे हैं तो उम्मीद यही कर सकते हैं कि आगे लगभग बाईस सौ तेईस सौ के चार्ट पैटर्न इसके अंदर बनते हुए नजर आए। तो देखिए आज के दिन हमें स्टॉक्स के अंदर गिरावट देखने को मिली, तो जून क्वार्टर का लेटेस्ट बिजनेस अपडेट आया जिसकी वजह से स्टॉक्स के अंदर हम लोग को यहाँ पे डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिली है। लगभग तीन परसेंट के आसपास ये स्टॉक्स गिरता हुआ नजर आया। तो देखिए फिलहाल की डेट में घबराने वाली कोई ऐसी बात नहीं है, बीच बीच में आपको काफ़ी सारी खबरें इस तरीके की प्राप्त होती रहती हैं जिनकी वजह से स्टॉक्स के अंदर हम लोग को रिएक्शन देखने को मिलता रहता है। आप जानते हैं कि कोविड की वजह से कहीं ना कहीं कंपनी की जो डिमांड है वो लगातार प्रभावित होती हुई नजर आई है, तो कहीं ना कहीं इफेक्ट हमें स्टॉक्स के अंदर आज के दिन देखने को मिला। अब देखिए बात करते हैं अगली कंपनी के बारे में, तो Angel broking स्टॉक्स के अंदर अच्छी खासी चाल आपको देखने को मिली। आज के दिन एक नया हाई जो है इसके अंदर बनता हुआ नजर आया। दोस्तों बताना चाहूँगा कि लगभग छः महीने पहले की कहानी थी, जनवरी के महीने में जो इसका क्लाइंट बेस हुआ करता था काफ़ी कम देखने को मिला करता था। तो रिजल्ट हम लोग को देखने को मिला लगभग अप्रैल मई आते आते काफ़ी क्लाइंट बेस बढ़ता हुआ नजर आया और अब भी आपको जो है अच्छा खासा इसके अंदर ग्रोथ देखने को मिल रही है। हो सकता है कि अब से ठीक छः महीने बाद आपको और भी ज़्यादा क्लाइंट बेस देखने को मिले। जो मेन बिजनेस है लगातार बढ़ता क्लाइंट बेस, जिसकी वजह से स्टॉक्स के अंदर लगातार हम लोग को यहाँ पे उछाल देखने को मिल रहा है। अब देखिए बाजार के जो बड़े बड़े दिग्गज हैं इसके अंदर थाली लिए हुए बैठे हैं और बताकर चल रहे कि कहीं ना कहीं और भी ऊपर के लेवल हमें इस कंपनी के अंदर देखने को मिल सकते हैं। तो आज के दिन जो स्टॉक्स के अंदर हम लोग को हाई देखने को मिला, इसके पीछे जो कारण निकल के आ रहा है वो यही है कि लगातार बढ़ता हुआ क्लाइंट बेस। अब देखिए बात करते हैं एक्सिस बैंक के बारे में। दोस्तों आप जानते हैं कि एक बड़ी खबर निकल के आ रही है और कहीं ना कहीं बिजनेस इफेक्ट अगर देखें तो पॉजिटिव देखने को मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक कंपनी है मैक्स बूपा हेल्थ इंश्योरेंस और एक्सिस बैंक के साथ में एक बड़ी पार्टनरशिप हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है, जिसका पॉजिटिव इफेक्ट हमें एक्सिस बैंक के अंदर देखने को मिल सकता है और इस कंपनी के अंदर तो हम लोग को देखने को मिलेगा ही। तो कहीं ना कहीं स्टॉक्स के अंदर हम लोग को और भी ऊपर के लेवल देखने को मिल सकते हैं। देखिए बात करते हैं रिलायंस इंफ्रा के बारे में। दोस्तों बताना चाहूँगा कि जिस तरीके से स्टॉक्स में हम लोग को ऊपर के लेवल देखने को मिले थे तो काफ़ी सारे निवेशक इसके अंदर फंसे हुए हैं। बताना चाहूँगा कि वापस से इसके अंदर जो बड़ी खबर हम लोग को प्राप्त हो रही है वो फंड रेज की है। तो वापस से ये कंपनी एक बार फिर हम लोग को फंड रेज इसके अंदर देखने को मिल सकता है। तो कहीं ना कहीं इस कंपनी के अंदर पॉजिटिव रिएक्शन देखने को मिल सकता है। ओवरऑल अगर देखें तो कितना फंड रेज ये करते हुए नजर आ सकती है। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि लगभग पाँच करोड़ रुपए के आसपास हम लोग को देखने को मिल सकते हैं थ्रू प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट। तो यहाँ पे लगभग आठ दशमलव आठ आठ करोड़ इक्विटी शेयर्स के आसपास हम लोगों को यहाँ पे कन्वर्टेबल वारंट्स देखने को मिलेंगे। तो कहीं ना कहीं पॉजिटिव इफेक्ट हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल सकता है। दोस्तों बात करते हैं RailTel corporation of India limited के बारे में। दोस्तों आप जानते हैं कि जिस तरीके से कंपनी का बिजनेस चल रहा है, बट स्टॉक्स के अंदर अच्छे खासे लेवल हम लोग को नहीं दिखाई दे रहे हैं। बताना चाहूँगा कि काफ़ी बड़े बड़े ऑर्डर इस कंपनी के हाथ में लगे हैं, बट स्टॉक्स प्राइस हम लोग को नीचे ही दिखाई दे रहा है। तो देखिए बड़ी हलचल आपको कंपनी के अंदर देखने को मिल रही है। हो सकता है कि आने वाले क्वार्टर्स में कुछ अच्छे खासे लेवल हमें इस कंपनी के अंदर देखने को मिले। खैर दोस्तों आज अगर बात करें तो इस कंपनी के हाथ में एक बड़ा ऑर्डर लगता हुआ नजर आ रहा है, जिसकी कीमत लगभग तेईस दशमलव चार तीन करोड़ के आसपास दिखाई दे रही है। तो ये जो बड़ा ऑर्डर कंपनी के हाथ में लगा है ये M S Sagar cable networks के माध्यम से हम लोग को देखने को मिल रहा है। यहाँ पे ये कैपेसिटी इंक्रीजिंग इसके अंदर होती हुई नजर आएगी। लगभग इनकी जो लोकेशंस दिखाई दे रही हैं वो छियासठ लोकेशंस हैं और यहाँ पे जो टाइम पीरियड लेकर चल रहे हैं लगभग पाँच सालों के लिए ये बड़ा ऑर्डर कंपनी के हाथ में लगता हुआ नजर आ रहा है, जिसका कहीं ना कहीं पॉजिटिव इफेक्ट हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं दोस्तों स्टील स्टॉक्स के बारे में। तो देखिए काफ़ी सारी कंपनियां हैं जिनके अंदर बड़ी हलचल आपको देखने को मिल रही है। मॉर्निंग में हमने वीडियो अपडेट की थी तो टाटा स्टील के अंदर लगभग साठ हज़ार करोड़ रुपए का कैपेक्स प्लान हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो ये योजना बनाते हुए नजर आ रहे हैं कि लगभग पचास हज़ार करोड़ से लेकर साठ हज़ार करोड़ तक खर्च करेंगे और वो भी आगे आने वाले कुछ सालों के अंदर। तो कहीं ना कहीं इसका पॉजिटिव इफेक्शन हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिलेगा। दोस्तों मैं बताना चाहूँगा कि कोई भी न्यूज़ आती है तो कहीं ना कहीं हम लोग को रिएक्शन देखने को मिलता है स्टॉक्स के अंदर। तो इसी तरीके से फिलहाल की डेट में ये जो न्यूज़ हम लोग को प्राप्त हो रही है इन स्टील कंपनियों के अंदर, चाहे वो टाटा स्टील हो, चाहे जे एस पी एल हो, चाहे JSW Steel हो, चाहे वो सेल कंपनी हो, तो उनके अंदर ओवरऑल तो आज स्टॉक्स में हम लोग को तेजी देखने को मिल चुकी है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो higher export order and lower raw material prices, तो यहाँ पे ये मेन कारण बन रहे हैं इन कंपनियों के तेजी के पीछे। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। Thank you so much for watching.